Hey guys welcome back to my YouTube channel YT service. तो गाइस आज की इस video में हम बात करने वाले हैं कि अगर आपने shopclues पे कोई order return कर दिया है और उसका refund प्रोसीड हो गया है या रिक्वेस्टेड है, अगर आपका अभी तक बैंक अकाउंट में क्रेडिट नहीं हुआ है तो उसको कितना और टाइम लगेगा या नहीं आएगा या आएगा भी नहीं, ठीक है। तो इस video में बिल्कुल से स्टेप बाय स्टेप आपको बताऊंगा। अगर नहीं आया है तो वो कैसे आप अपने बैंक अकाउंट में ले सकते हैं। तो गाइस वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने हमारे youtube channel YT Service को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि इस तरह की क्वालिटी वीडियो आपके लिए लाते रहते हैं। तो चलिए दोस्त वीडियो शुरू करते हैं और बताते हैं shopclues से जो refund आया है वो कितने दिन में आपके बैंक अकाउंट में आ जाएगा।
हम आ गए अपने मोबाइल की स्क्रीन पर। तो सबसे पहले आप अपने shopclues ऐप को ओपन कर लीजिए। तो मैंने अपने shopclues ऐप को ऐप ओपन कर लिया और अपने आपको माई order सेक्शन में चले जाना है। तो मैं माई order सेक्शन में चले जाता हूँ। तो यहाँ पे मैं एक आपको refund जो है order का उसका बताऊंगा क्या प्रॉब्लम आती है अक्सर। तो हम यहाँ देखेंगे कि refund इनिशिएट दिख रहा है, reflect in your account by 24 फरवरी यहाँ पे बता रहा है, लेकिन अभी तक हमारा बैंक में ऐड नहीं हुआ है। तो अब क्या करना चाहिए, कितना वेट करना चाहिए, मैं यहाँ पे बता देता हूँ। तो जैसे कि हमको refund आईडी भी दे दी गई है, उन्होंने refund अमाउंट दे दिया, refund इनिशिएट दे दिया एंड refund एक्सपेक्टेड डेट भी दे दिया है। और refund स्टेटस रिक्वेस्ट बता रहा है and refund mode N E F T बता रहा है। तो गाइस मैं पहले ही बता दूं कि जो refund स्टेटस अगर आपका प्रोसीड बता रहा है तो वो अलग चीज़ बन जा, बन जाती है और रिक्वेस्टेड में हमारी अलग चीज़ बन जाती है। रिक्वेस्टेड में मतलब है कि अभी तक उन्होंने आपका refund जो था अभी तक ट्रांसफ़र आपके बैंक अकाउंट में नहीं किया है। तो वो क्या होता है कि आपको जो टाइमिंग दिया है, जैसे कि मेरा refund इनिशिएट बताया है ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी थ्री को एंड एक्सपेक्टेड यानी उन्होंने बोला है कि हम तेईस से चौबीस तारीख तक आपका जो refund है आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कर देंगे। तो ये अगर आपका चौबीस तारीख के बाद अगर refund स्टेटस प्रोसीड बता रहा है और अगर आपका फिर भी refund अभी तक आपके बैंक अकाउंट में क्रेडिट नहीं हुआ है तो अब आपको क्या करना है। जैसे कि अभी हमारा रिक्वेस्टेड बता रहा है एंड अगर आपका अभी यहाँ पे प्रोसीड होता और आपका बैंक अकाउंट में नहीं आता तो उस कंडीशन में आपको क्या करना है, ठीक है, तो मैं वो आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पे order सेक्शन में आपको एक सपोर्ट ऑप्शन दिया जाता है, सपोर्ट पे आपको क्लिक कर देना है, क्रिएट ए न्यू टिकट बोल देना है। फिर यहाँ पे आपको payment related and refund related click कर देना है। तो यहाँ से आप जाएंगे, पेमेंट और refund के ऑप्शन बहुत सारे मिल जाएंगे, तो refund हम क्लिक कर देंगे एंड सब, अ, इसमें लिख देंगे refund not receive in my bank account. तो यहाँ हम क्लिक कर देंगे और एक्सपेक्टेड डेट उन्होंने बोला है 24 अगस्त, यानी 24 तारीख, चौबीस तारीख के पहले पहले आप क्रिएट मत कीजिए। अगर आपके जो एक्सपेक्टेड डेट निकल चुकी है तो आप टिकट रेस कीजिए, आपका विद इन वन से टू डेज के अंदर अंदर आपका बैंक अकाउंट में अमाउंट जो है रिफ्लेक्ट करने लगेगा। अगर बाई चांस यहाँ से रिफ्लेक्ट यहाँ से प्रोसीड हो चुका है, टिकट ट्रांजेक्शन आईडी भी दे दिया है और आपका फिर भी क्रेडिट नहीं हुआ है, तो गाइस उस ट्रांजेक्शन आईडी को ले जाके आप बैंक अकाउंट में बैंक में कांटेक्ट कीजिए कि मेरे इस ट्रैक ट्रे, जो टिकट आई वो आपका आईडी नंबर मिला है या रन नंबर कुछ होता है आपका, तो ट्रांजैक्शन आईडी मिला है आपको, वो दिखा दीजिए बैंक में, तो वो अगर आपका फंसा होगा कहीं अमाउंट तो वो वहाँ से प्रोसीड करवा देते हैं। तो गाइस इसमें मिनिमम आपका दो से तीन और मैक्सिमम चार सात से आठ दिन लग सकते हैं। तो अगर आपका से अभी तक क्रेडिट नहीं हुआ तो बिल्कुल डरने की कोई दिक्कत नहीं है, आपका बैंक अकाउंट में अमाउंट क्रेडिट हंड्रेड टेन परसेंट आपका क्रेडिट हो जाता है। तो I hope guys आपको video में समझ में आया होगा कि अगर आपको प्रोसीड आ रहा है तो आपको दो से तीन दिन और वेट करना है और जो ट्रांजैक्शन आईडी है वो बैंक में कांटेक्ट करना है। अगर आपका रिक्वेस्टेड आ रहा है तो आपको जो डेट दी गई है वहाँ तक वेट करना है, आपका हंड्रेड परसेंट आपका जो अमाउंट है वो प्रोसीड कर दिया जाएगा। तो गाइस ये था हमारा process कि हमारा अगर refund नहीं आता तो कैसे हम इनको कांटेक्ट करेंगे, कैसे हमको इनको बता देंगे। अगर फिर भी अगर कोई दिक्कत आती है तो मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, वहाँ पे मुझे मैसेज कीजिए, मैं आपका इंस्टेंट आपका जो हो सके मदद करने कर, करूँगा। तो वीडियो यही तक रहने देते हैं। Thank you guys.